तो नमस्कार दोस्तों आचकी इस वीडियो में आपका सौघत है तो दोस्तों आचकी इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक गड़ाब एक 18-20-24 जानकरी जानना चाहिए कि आपको इन आठाचक्कियों को चलाने के लिए कौनसी मोटल लेना चाहिए तो आप वीडियो को बिल्कुल भी इसकी इपना करें फुल वीडियो वाच करें तब यह आपको रहेख जानका दिए अच्छी तरह समझ में आएगी तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को सुरू करेते हैं और आप 1440 अरपीम में भी इस मोटर को आप ले सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम जानते हैं 24 चकी के बारे में कि 24 चकी को चलाने के लिए आपको कौन सी मोटर लेना चाहिए तो देखिए आप 24 चकी को चलाने के लिए 12.5 HP 3-phase मोटर लें जो कि आप 960 अरपीम में भी ले सकते हैं और आप 1440 अरपीम में भी इस मोटर को ले सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम जानते हैं 24 चार्ट चकी के बारे में 24 चार्ट चकी को चलाने के लिए आपको कौन सी मोटर लेना चाहिए तो 24 inch आट अचक्की को चलाने के लिए आप 15 hp 3-phase motor लें यो कि आप 960 rpm में ही लें क्योंकि यो 24 inch आट अचकी काफी बड़ी आठ अचक्की होती है तो इसको चलाने के लिए आपको 960 rpm में ही motor लेना चाहीए जो कि आप 15 hp motor इसके लिए ले सकते हैं और आप इसको 960 RPM में ही लें तो दे रही दोस्तों हमारे दौरा कुछ बताईगी आपके लिए जानकारी तो और अगर आप इन मोटर की प्राइस जानना चाहते हैं कि ये मोटर आपको मार्केट में कितने रुपेगी पड़ेगी तो आपको हमारे चैनल पर वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी इन सभी मोटरों की और अगर आप किसी भी चक्की की प्राइस जानना चाहते हैं तो वो आपको हमारे चैनल पर वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी आप बहां पर जाकर वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सेर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें हम मिलते हैं आप से जल्दी किसी नई वीडियो में